हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 30 मार्च 2024 और the Hindu newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज की जितने भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ होंगी वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट पेज के साथ। सबसे पहले आपको कुछ पॉलिटिकल न्यूज़ नज़र आएगी कि बिहार के अंदर ग्रैंड अलायंस हुआ है, उन्होंने अपनी सीट शेयरिंग डील को जो है अनाउंसमेंट किया है, तो ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। इसके बाद बीजेपी कांग्रेस ये एक दूसरे क्रिटिसिज्म कर रहे हैं, ये भी हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट न्यूज़ इस पेज की है भारत और यूक्रेन के बायलैटरल रिलेशन के हिसाब से। यूक्रेन के फॉरेन मिनिस्टर इस टाइम पे भारत की विजिट पर है और ये दो चीज़ें चाहते हैं, एक तो भारत थोड़ा सा रशिया से अपनी दूरी कम करें, दूसरा स्विट्ज़रलैंड के अंदर एक पीस प्रोसेस होगी जून के अंदर, उसमें इनवाइट करने के लिए बेसिकली आए हैं। तो इसको पढ़ेंगे। उससे पहले यूक्रेन का थोड़ा ज्योग्राफिकली हम लोग ऑब्जर्वेशन करते हैं कि एग्जैक्टली इसकी लोकेशन कहाँ पर है। यूक्रेन की अगर आप ज्योग्राफी को समझेंगे तो कई कंट्री से अपनी बाउंड्री शेयर करता है, जिसमें ठीक ब्लैक सी के ऊपर ये है और इसके बाद रशिया आपको नज़र आएगा, बेलारूस जो बिल्कुल रशिया का लेफ्ट हैंड साइड अलाइज भी है वो नज़र आएगा, फिर पोलैंड आपको नज़र आएगा, स्लोवाकिया, हंगरी, रोमानिया और मोल्डोवा, ये कंट्री से बाउंड्री शेयर करते हैं। यूपीएससी ने एक बार ये सवाल पूछा भी है। अब बात करते हैं यूक्रेन के फॉरेन मिनिस्टर की इस विजिट के मायने क्या है और क्या इंपॉर्टेंट बातें दोनों कंट्रीज़ के बीच में हुई है, इंटेंशन क्या है, डिस्कशन क्या हो, उसके बारे में बात करेंगे। इंडिया एंड यूक्रेन ने दोनों ने पीस फॉर्मूला पर डिस्कस किया कि भाई रशिया और यूक्रेन के बीच में जो कन्फ्लिक्ट चल रहा है उसको थोड़ा सा सॉर्ट आउट किया जा सके। इसके अलावा ये दो दिन की विजिट पर थी, जिस विजिट पर थे जिसमें भारत के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर से इन्होंने बातचीत करी और जो फुल स्केल वो रशिया के साथ चल रहा है उसको लेकर भी इन्होंने डिस्कशन किया। हालांकि इन्होंने ये बताया कि भारत और यूक्रेन के रिलेशन जो है उसको एनर्जाइज करना इनका एक टारगेट था, यानी भारत और यूक्रेन के रिलेशन सॉलिड करना एक एम रहा है। देखो भारत और अगर रूस और भारत और यूक्रेन को अगर आप कंपेयर करेंगे तो डेफिनेटली रशिया के साथ हमारे सॉलिड रिलेशन है। यूक्रेन ने कई डायरेक्शन में कई जगह पर हम एक तरीके से बैक स्टेप भी किया है या आ, हमें सपोर्ट नहीं किया है, तो वो भी एक वजह है। लेकिन आ, अगर हम बात करें, भारत ने कई बार रशिया के साथ भी यूक्रेन के साथ भी बातचीत में एक है कि डिप्लोमेसी और डायलॉग से चीज़ें सॉर्ट आउट होगी। इसके अलावा इन्होंने कहा कि हमने सिंसियर और कॉम्प्रिहेंसिव बातचीत करी है भारत के फॉरेन मिनिस्टर से, हर एक सिचुएशन पर डिस्कशन किया है, ग्लोबल सिक्योरिटी पर डिस्कशन किया है और एक स्पेसिफिक अटेंशन के बारे में बात किया गया है कि क्या पीस फॉर्मूला होना चाहिए, क्या नेक्स्ट स्टेप होना चाहिए जिसके थ्रू हम लोग पीस फॉर्मूला को इम्प्लीमेंटेशन कर सकते हैं। इसके अलावा कई सारे ऑफिशियल भी प्रेजेंट रहे इस मीटिंग के दौरान।
इसके बाद भारत से उन्होंने रिक्वेस्ट किया कि भारत को और प्रोएक्टिव रोल प्ले करना चाहिए इंडिया, रशिया और यूक्रेन के कन्फ्लिक्ट को रिजोल्व करवाने में। स्विट्ज़रलैंड के अंदर जो पीस प्रोसेस होगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें भारत को इनवाइट किया गया जून महीने के अंदर। मैंने अभी इसके एक प्रिडिक्शन करी थी कि जून महीने में शायद ये पॉसिबिलिटी नहीं होगा कि भारत का कोई बड़ा मिनिस्टर इसमें पार्टिसिपेट करे। उसके पीछे दो तीन वजह है। एक तो जून महीने में इलेक्शंस के रिजल्ट आएंगे, नई सरकार बनेगी, फिर मिनिस्टर्स के पोर्टफोलियो आएगा, तो काफ़ी बिजी शेड्यूल होगा। दूसरा ये हो सकता है कि भारत के कुछ ऑफिशियल जैसे जो सेक्रेटरीज़ होते हैं या जॉइंट सेक्रेटरीज़ होते हैं वो पार्टिसिपेट करने इसमें जा सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें, इन्होंने कहा कि हमें एक दूसरे के साथ मोमेंटम रखना पड़ेगा टाइज के अंदर या रिलेशन को सॉलिड करने के अंदर। और रिसेंट मंथ में जो इंटरेक्शन हुआ है हाई लेवल पर, हाई लेवल पर उसमें कई सारे मोमेंटम देखने को मिले बायलैटरल रिलेशन के हिसाब से, और ये अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करते हैं सिचुएशन को अंडरस्टैंड करने के लिए। इसके अलावा अगर हम बात करें तो इसमें जो डेलीगेशन है उसके साथ बातचीत में भारत के फॉरेन मिनिस्टर ने डिस्कशन भी किया। इंडिया जनरली मेंटेन करता रहा है कि हम लोग यूक्रेन और रशिया के बीच में एक बैलेंस रहे, और जब से एक तरीके से क्राइसिस हुआ तब से भारत ने क्रिटिसिज्म नहीं किया रशिया का। ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। 16 मार्च को national security adviser Ajit Doval ने बातचीत करी थी इनके एंड्रे येरमाक से, जो हेड ऑफ the office है यूक्रेनियन प्रेसिडेंट के। इसके बाद भारत के प्राइम मिनिस्टर ने फ़ोन कॉल की थी रशिया और यूक्रेन के प्रेसिडेंट को। ये जो ग्लोबल पीस समिट है ना, इसके लिए इनवाइट करने आए हैं, जिसका एम है कि भाई जो कन्फ्लिक्ट के बाद सिचुएशन है उसको थोड़ा सा रिड्यूस कर पाएँ, और स्विट्ज़रलैंड के अंदर ये जो प्रोसेस है इसमें भारत को इनवाइट किया जाए। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम बात करें इस चीज़ को लेकर रशिया आ, बहुत खुश रहता नहीं है कि भाई जो पीस प्रोसेस वर्ड यूज़ कर रहे हैं एग्जैक्टली कोई पीस प्रोसेस नहीं है, ये कहीं ना कहीं एक एल्केमी की तरह है। एल्केमी मतलब ऐसा लगता है कोई मैजिक के थ्रू चीज़ें सॉर्ट आउट कर देंगे। यूक्रेन के प्रेसिडेंट ने जब 2022 में बाली के अंदर जी ट्वेंटी समिट हुई थी तब टेन पॉइंट का एक फॉर्मूला रखा था जिसमें रशियन फोर्सेज को 1991 के बॉर्डर से कंप्लीट विड्रोल के बारे में डिस्कशन किया गया था। ये सारी चीज़ें रशिया मानता भी नहीं है। दूसरा, रशिया ने कहा कि हम लोग इस तरह के प्रोसेस में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। डिप्लोमेटिक सोर्सेज कंफर्म करते हैं कि स्विस स्विस के अंदर ये इवेंट होने से आ, ये माना जा रहा है कि एक हेक्टिक टॉक्स होगी, बातचीत होगी, लेकिन रियलिटी में क्या आउटकम आएगा उसके बारे में बहुत ज़्यादा क्लियरिफिकेशन जो है वो है नहीं। इंडिया ने कहा कि हमने कॉम्प्रिहेंसिव और एलोबरेट तरीके से बातचीत करी है, इस फॉर्मूला को लेकर डिस्कशन भी किया गया है। आने वाले टाइम में क्या होगा क्या नहीं वो तो एक आ, बाद की बात है। 2023 में जब जी ट्वेंटी की समिट भारत में हुई थी तब यूक्रेन ने कहा था कि यूक्रेन के जो प्रेसिडेंट हैं उनको इनवाइट करिए आप बातचीत करने के लिए, डिस्कशन करने के लिए। भारत ने वो चीज़ें एक्सेप्ट नहीं करी थी। तो भारत अपने तरीके से फॉरेन पॉलिसी को इंडिकेट करता है, हम अपने तरीके से चीज़ें देखते हैं, यूक्रेन अपने तरीके से देखता है, तो कई बार क्रिटिसिज्म भी होगा और वो सारी चीज़ें जो है बहुत ही नेचुरल है। इसके बाद कुछ और इम्पोर्टेंट न्यूज़ को हम लोग पढ़ेंगे जिसमें एग्ज़ाम्स के साथ सीधा सीधा एक रिलेशन बनता हो या जिसकी सिग्निफिकेंस जो है वो एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से हो। इसके अलावा कुछ छोटी छोटी चीज़ें अगर हम बात करें तो ये छोटी छोटी न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। जैसे हाई कोर्ट ने एक जजमेंट दिया है कि भाई मिनिस्ट्री ऑफ आईबी यानी इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग को कि 15 जुलाई तक एक गाइडलाइंस रिलीज़ करिए कि जब आप सिनेमा हॉल्स के अंदर या थिएटर्स के अंदर एक्सेसिबिलिटी के बारे में बात करते हो तो डिसेबल पर्सन भी प्रॉपरली उसको एसेस कर पाए। इसमें डिसेबिलिटी केवल फिजिकल डिसेबिलिटी नहीं, जैसे अगर हम बात करते हैं विजुअल डिसेबिलिटी है, हियरिंग इश्यूज़ है, उस तरह के कॉन्टेक्स्ट में क्या इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है, क्योंकि हर एक पर्सन के राइट्स है, क्योंकि एंटरटेनमेंट भी एक राइट है, तो एंटरटेनमेंट में उसको डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जा सकता। तो ये ऑर्डर दिया गया है कि भाई आप इस तरीके से फिल्म को प्रोड्यूस करिए जिसमें डिसेबल्ड पर्सनस को भी कहीं ना कहीं एक्सेस मिले। और जो आर्टिकल या एक्ट बना था ना, right of person with disability act, ये भी अपने आप में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, राइट। इसके बाद राइट हैंड साइड में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आज के टाइम पे जो एक हवाबाजी चलती है, जैसे शादियां होती है, शादियों में फायरिंग करना एक बड़ी आ, कह सकते हैं कि दुनिया की जंग जीतने जैसी चीज़ें हो गई है, यानी हवाबाजी, शो ऑफ, इस तरह की चीज़ें ची-, आ, देखने को मिलती है। इसकी वजह से होता क्या है, जनरली जब आप देखेंगे फायरिंग जो करते हैं लोग, उन्होंने ड्रिंक की होती है, उनको एग्जैक्टली नहीं पता कि फायरिंग का मतलब क्या होता है, राइट। तो फायरिंग में कई बार आपने सुना होगा कि उसके, अ, जो गोली होती है उसके छल्ले निकल कर किसी के, अ, कान पे लग गए, या कभी-कभी इवन प्रॉपर बुलेट जो है वो किसी की, अ, नेक पे लग जाती है, माथे पे लग जाती है, तो डेथ हो जाती है। कई बार तो इवन दूल्हा निपट जाता है। तो उस कॉन्टेक्स्ट में खासकर जो सेलिब्रेटरी फायरिंग होती है कि हम खुशियाँ मना रहे हैं, इस तरह की चीज़ें एक डिज़ास्टर की तरह। और सुप्रीम कोर्ट इस मामले में काफ़ी सख्त है। एक केस हुआ था यूपी के अंदर जहाँ पर एक व्यक्ति को गोली लगी नेक पर और वो एक तरीके से उसके लिए फैटल साबित हुई, वो डेथ की पॉसिबिलिटी जो है वो बनती है। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट हाईलाइट करती है कि ये डिजास्टरी चीज़ें हैं, ये खतरनाक चीज़ें हैं, इसको इमीडिएटली रोकना चाहिए। और अनकंट्रोल और अनवारंटेड जो है वो इंडिकेटेड होती है, यानी ये अनकंट्रोल भी है, अनवारंटेड भी है। और दूसरा ये जो आ, इस तरह का कल्चर हम लोग क्रिएट कर रहे हैं, ये अजीबोगरीब कल्चर है, क्योंकि अगर आप देखेंगे भारत में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 21 में राइट टू लाइफ का बेसिक फंडामेंटल राइट है, उसका भी ये कहीं ना कहीं वायलेशन करता है। आप बेसिक फंडामेंटल राइट्स को एक्सेप्ट करिए और उसमें इस तरह की चीज़ों को, इवन जो हमारे फैमिली मेम्बर्स है जिनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए कि इस तरह की चीज़ें जो है वो एक्सेप्टेबल नहीं हो सकती, चाहे आपके पास लाइसेंस हो या लाइसेंस ना हो, इलीगल ही है वो फायरिंग करना, आप नहीं कर सकते। इसके बाद आ, जो इस पेज की सबसे इम्पोर्टेंट न्यूज़ है वो है भारत की नेवी इन दिनों कमाल का काम कर रही है और हमने एक ऑपरेशन संकल्प करके भी ऑपरेशन लॉन्च किया था, जिसमें हमारा एम ये है कि भाई इस एरिया के अंदर जितने भी कमर्शियल शिप्स होंगे, अगर कोई पायरेट्स खासकर यमन सोमालिया का पायरेट्स जो है वो उस पर अटैक करने की कोशिश करता है तो हम उसको सेव करेंगे, है ना। इंटरेस्टिंग बात देखिए, यमन को बैक कर रहा है ईरान, ईरान के ही वेजल को ये लोग हाईजैक कर रहे हैं क्योंकि सोमालिया वाले, और ये जो इनकी स्ट्रेटजी थी हाउती रेबल की जो इस रीजन में है वो कहीं ना कहीं इन्हीं को बैकफायर कर रही है। खैर इंडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ये पूरा प्रोसेस एज ए बड़ी कंट्री, सबसे बड़ी नेवीज़ में से अगर आप इस रीजन की बात करें तो सिक्योर करना। तो ये ईरानियन फिशिंग वेजल है अल खाम्बेर करके, और यहाँ पर रिपोर्ट किया गया कि भाई नो आर्म्ड पायरेट्स इसमें एंटर करते हैं। तो भारत की नेवी के आ, दो शिप सुमेधा और त्रिशूल उन्होंने इंटरसेप्ट किया और जो ईरानियन वेजल हाईजैक कर लिया था उसको उन्होंने एक तरीके से फोर्स किया पायरेट्स को कि भाई सरेंडर करिए, बहुत दिन तक आप जो है वो आ, खेल चुके हैं। लेकिन एक कंटिन्यू इस तरह के अटैक्स हो रहे हैं, पायरेट्स या जल डकैत जो है कंटिन्यू अटैक कर रहे हैं। बारह आवर का एक इंटेंस टैक्टिकल मेजर्स लिया गया, फिर स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर को फॉलो किया गया और जो पायरेट्स थे उनको फोर्स किया गया कि आप सरेंडर करिए। इसमें जो क्रू मेंबर थे जो शिप के अंदर थे उसमें 23 पाकिस्तानी नेशनल थे, उनको भी सेफली रेस्क्यू किया गया। इसके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि आ, उसको सैनिटाइजेशन करने का मतलब है कि सब कुछ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, बाद में उसको फिर सेफ एरिया में जो है वो इंडिकेट करता है। और नॉर्मल फिशिंग एक्टिविटी के लिए ये यूज़ किया जा रहा था। 19 nautical mile, nautical mile ocean जो डिस्टेंस को एनालिसिस करते हैं या काउंट करते हैं उसमें नॉटिकल माइल्स का यूज़ होता है। नॉटिकल माइल्स ओशियन टेरिटरी का भी एक पर्सपेक्टिव है, जैसे 12 नॉटिकल माइल तो प्रॉपर टेरिटरी होगी, फिर 200 nautical mile specific exclusive economic zone के दायरे में आता है। तो इंडियन नेवी शिप ने बहुत सारे शिप्स को डिप्लॉय किया अरबियन सी में, खासकर मैरीटाइम सिक्योरिटी ऑपरेशन के पर्सपेक्टिव से। तो उस कॉन्टेक्स्ट में ये दोनों शिप्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। इससे पहले हमने देखा है कि माल्टा फ्लैग्ड एक एम वी रियोन को हमने सेव किया था, जो ईरानियन फिशिंग वेजल था, जिसमें भी बड़ी संख्या में जो है वो पाकिस्तानी क्रू मेंबर थे। तो भारत की नेवी ने इस पूरे रीजन में कमर्शियल जो शिपिंग है उसको स्मूथली कंडक्ट करने के लिए, इंश्योर करने के लिए एक बड़ा रिस्पॉन्सिबल तरीके से काम किया और एक प्रोफेशनल जो फोर्स होती है उसकी तरीके से इन्होंने फंक्शन करते हुए जो लोग, जो टीम है, जो क्रू मेंबर उनको सेव किया है। इसके बाद अगर हम बात करें दुनिया में क्या चल रहा है, दुनिया में किस तरह की एक्टिविटी हो रही है। तो सबसे पहले यहाँ पर एक न्यूज़ आती है कि इंडिया को 132 मिलियन डॉलर जो है वो पे करने पड़ेंगे। डीटी एक कंपनी है जर्मनी की, ये को यूएस की कोर्ट ने बोला है। क्यों पे करने पड़ेंगे, क्या वजह है जिसके बारे में ये सारी चीज़ें हैं। देखो, यूएस की जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया की, उसने कहा कि भारत को ड्यूशेच या टेल, टेलीकॉम करके जो कंपनी है जर्मनी की, डीटी करके, इसको 132 मिलियन डॉलर पे करने पड़ेंगे। क्यों ऐसा किया गया है? इसमें बताया गया कि United Nation Commission on International Trade Law Arbitration के ने पाया कि भारत ने बायलैटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी, ये जो ट्रीटी होती है ना, जैसे अगर कोई कंपनी भारत के अंदर इन्वेस्टमेंट करती है तो उसको प्रोटेक्शन करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी भारत की होती है। जैसे आपने वोडाफोन और का जो केस है वो बहुत पुराना है, जिसमें वोडाफोन के शेयर को लेकर कोई कंसर्न था। इसके अलावा ये बताया गया कि भाई इसमें 2011 में एक एग्रीमेंट हुआ था एंट्रिक्स और देवास के बीच में स्पेक्ट्रम एलोकेशन को लेकर। बाद में स्पेक्ट्रम जो है वो कहीं ना कहीं एलोकेट नहीं किए गए थे और ये जो कंपनी है डीटी, ये शेयर होल्डर है देवास की, तो उस हिसाब से ये अवार्ड दिया जाना चाहिए। भारत ने दो अपील करी थी। पहला तो भाई यूएस को कोई राइट नहीं है इस तरह की पिटीशन सुनने का भी। दूसरा, डीटी के पास सफिशिएंट एविडेंस नहीं है क्लेम करने को, तो दो वजह से भारत इसका विरोध करता था। हालांकि कोर्ट ने कहा कि उनके पास कंफर्म प्रूफ है। खैर ये आगे आने वाले टाइम में पता चलेगा कि एग्जैक्टली क्या इसमें चीज़ें होने वाली, क्या नहीं होने वाली है। इसके बाद 2025 तक स्मार्ट मीटर के बारे में कि 25 करोड़ हम लोग स्मार्ट मीटर लगाएंगे। इसका जो मिशन है या इसका जो टारगेट है ये एक लंबी माइल्स के साथ मिस करने वाला है, यानी जो टारगेट रखा गया उससे आधा भी शायद हम अचीव नहीं कर पाएंगे स्मार्ट मीटरिंग के पर्सपेक्टिव से। स्मार्ट मीटरिंग हालांकि कई लोग विरोध भी करते हैं, उनका ये मानना है कि इसकी वजह से अनवांटेड जो बिजली एक्सपेंडिचर शो हो रहा है जो रियल टाइम में थोड़ा सा डिफरेंट है, उसको टारगेट भी किया जा सकता है। जब स्मार्ट मीटर्स के बारे में बात होगी तो उसको टारगेट, अटैक, इस तरह की चीज़ें भी हो सकता है और वो कहीं ना कहीं जो बिजली बिल है वो कहीं ना कहीं और ज़्यादा इंक्रीज़ भी हो सकता है। तो इस तरह के कंसर्न भी है। हालांकि गवर्नमेंट का एम है कि 2025 तक हम लोग 25 करोड़ स्मार्ट मीटर जो है वो लगाएं, इम्प्लीमेंटेशन करने के बारे में बात है। हालांकि उसका आधा भी यानी हाफ नंबर भी इंस्टॉल करना फ़िलहाल पॉसिबल नज़र नहीं आता, क्योंकि उनतीस फरवरी तक हमने सतानवे लाख मीटर को इंस्टॉल किया है। 2024 और 2025 में हो सकता है ये पेस इंक्रीज़ करे, रेंज हो सकती है फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट, यानी 25 करोड़ का टारगेट तो शायद पूरा ना हो। रेटिंग एजेंसीज ये मानती है कि एक तो पॉलिसी पुश इंपॉर्टेंट है। और जब आप एडिक्वेट सप्लाई चेन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि स्मार्ट मीटर में सबसे इंपॉर्टेंट क्या होगी, वो होगी चिप, यानी जो सेमीकंडक्टर है, राइट। तो इसको लेकर कहीं ना कहीं कंसर्न है कि सेमीकंडक्टर चिप की एक क्रिटिकल कंपोनेंट है स्मार्ट मीटर में, उसकी सीमलेस इंपोर्ट करना या एक तरीके से सप्लाई बोटलनेक को रिमूव करना है, सप्लाई चेन में जो डिस्टर्बेंस है उसको रिमूव करना इतना ईजी नहीं है। तो जो टारगेट है कि भाई 25 करोड़ सेटअप कर देंगे, वो इतना आसान नहीं नज़र आता। अगर आप कैपेसिटी को भी रैंप अप कर देते हैं कि भाई हम लोग हर साल बूस्टअप भी कर देते हैं, जैसे 7 करोड़ आप हर साल स्मार्ट मीटर बना सकते हैं अगर आप फुल कैपेसिटी पे चलते हैं तो, तो कैपेसिटी फुल पे नहीं चल रहे हैं। इसके अलावा आ, ये माना जाता है कि higher utilization of smart meter एक जो डिस्कॉम कंपनीज है या जो बिजली कंपनी, उनके लिए एक इम्पोर्टेंट रेवेन्यू सोर्स का काम करेगा। और जो फाइनेंशियल स्ट्रगल फेस कर रही है डिस्कॉम या बिजली कंपनियां, वो कहीं ना कहीं एक तरीके से फॉलो जो उनका जो इशूज़ है वो रिजॉल्व हो सकता है इसके थ्रू। Let's see आने वाले टाइम में क्या होगा, लेकिन फ़िलहाल के लिए अगर हम बात करें तो ये जो टारगेट है ये कंप्लीट होता हुआ नज़र जो है वो नहीं आ रहा। इसके बाद दुनिया में इस टाइम पे क्या चल रहा है, तो छोटी छोटी न्यूज़ है, जैसे इसराइल ने के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने अप्रूव कर दिया आफ्टर यूएन कोर्ट या वर्ल्ड की टॉप कोर्ट, जिसमें ये डायरेक्शन दिया गया था कि इसराइल को इमीडिएटली सीज़ फायर करना चाहिए गज़ा के साथ। तो उसके लिए बातचीत प्रोसेस शुरू होगा दोहा और कायरो के अंदर, यानी इजिप्ट और कतर के अंदर। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कतर बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री है, क्योंकि कतर में अगर आप देखेंगे बहुत सारे मीडिएशन प्रोसेस जो वो होता है और उसी कॉन्टेक्स्ट में कतर जो है काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में भी रहता है। इसके अलावा फ्रांस ये लुक कर रहा है कि वो यूरेनियम को बाईपास कर सकता है रशिया के साथ, यानी फ्रेंच गवर्नमेंट सीरियसली इस चीज़ को स्टडी कर रही है कि क्या प्लांट को कन्वर्ट किया जा सकता है यूरेनियम रीप्रोसेस के तरीके से। और इसके थ्रू अगर हम बात करें तो ये रीप्रोसेस यूरेनियम जो है वो न्यूक्लियर पावर प्लांट में यूज़ हो सकता है। इसके अलावा स्ट्राइक्स के बारे में है कि इसराइल ने सीरिया पर स्ट्राइक कर दी जिसमें 42 लोग मारे गए। रशिया ने कीव के एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर और ड्रोन्स पर अटैक किया। तो ये छोटी छोटी न्यूज़ आई। इसके अलावा यूनाइटेड नेशन के अंदर रशिया ने वीटो कर दिया नॉर्थ कोरिया के मामले में। रशिया ने कहा कि भाई आप टारगेट कर रहे हैं इनडायरेक्टली या अननेसेसरली जो है नॉर्थ कोरिया को, रशिया ने एलिगेशन लगाया। इसके अलावा ये बताया कि रशिया ने वीटो किया है इस तरह की चीज़ों को लेकर। यूनाइटेड नेशन सैंक्शन करना चाहता था नॉर्थ कोरिया की न्यूक्लियर वेपन और बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम को।
रशिया ने कहा कि एक तो यूनाइटेड नेशन की जो सैंक्शन इम्पोजिशन है वो थोड़ा सा वन साइडेड से नज़र आता है और ओल्ड टेम्पलेट को भी फॉलो कर रहे हैं, इसलिए हम लोग जो है वो वीटो कर रहे हैं इस पूरे प्रोसेस को। यानी आपको कई सारी चीज़ों को देखना पड़ेगा। जैसे इन्होंने कहा कि यूएस जो है वो मिलिट्री को स्टॉक कर रहा है, टेंशन को बढ़ा रहा है, इंटरनेशनल रिस्ट्रिक्शन लगा रहा है, सिक्योरिटी सिचुएशंस को ख़राब कर रहा है, ह्यूमैनिटेरियन कॉन्सिक्वेंसेज देखने को मिलते हैं। इन सबको जो है रशिया ध्यान में रखता है। और यूएस के जो कंसर्न है वो एक्चुअल में कंसर्न दुनिया के होने चाहिए कि भाई आप क्या कर रहे हैं वो जो है कहीं ना कहीं इम्पोर्टेंट है। आप ब्लाइंडली नॉर्थ कोरिया को ब्लेम नहीं कर सकते हर चीज़ के लिए, राइट। तो इसलिए हम लोग वीटो करते हैं। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो किम जोंग उन है वो रशिया के जो प्रेसिडेंट है उनके क्लोज है। रशिया और नॉर्थ कोरिया के काफ़ी क्लोज रिलेशन है। नॉर्थ कोरिया के बहुत ही कम कंट्रीज़ के साथ रिलेशन है, जिसमें चाइना और रशिया तो डेफिनेटली टॉप कंट्रीज़ हैं। इसके बाद अभी रशिया के जो कंसर्ट हॉल में अटैक हुआ था उसमें ये माना गया कि ताजिकिस्तान के कुछ लोगों का हाथ था और उनको अरेस्ट किया गया, इसके बारे में बताया गया। यहाँ पर अगर हम बात करें, यूएस के प्रेसिडेंट ने अजूर किया पाकिस्तानी पीएम को कि भाई हम कंटिन्यू आपको हेल्प करते रहेंगे, इसलिए जब भारत को रशिया और यूएस में से एक कंट्री चुननी पड़ेगी तो डेफिनेटली वो रशिया होगी। रशिया वो कंट्री है जो हर सिचुएशन में हिंदुस्तान या भारत के साथ खड़ा रहा है, लेकिन यूएस जो है सिचुएशंस के हिसाब से रिलेशन बनाता है। आज उनको लगता है कि इंडिया के साथ रिलेशन होना चाहिए तो वो भारत के साथ रिलेशन को इंश्योर करता है, न, इनको लगता है कि नहीं होना चाहिए तो वो नहीं रिलेशन बनाता। तो इस तरह की ये कंट्री है, राइट। फिलहाल the Hindu newspaper analysis में इतना ही। Thank you all, जय हिंद।